हेलो दोस्तों, स्वागत है हमारे चैनल के एक और नए इंफॉर्मेटिव वीडियो में। दोस्तों, pregnancy एक ऐसा पीरियड है जब महिला को एम्ब्रायो की सुरक्षा सुनिश्चित करने और pregnancy के जोखिम से वाकिफ होने के लिए कई तरह के टेस्ट करवाने होते हैं। pregnancy की पहली तिमाही में होने वाली किसी भी तरह के कॉम्प्लिकेशंस का पता लगाने के लिए और उसके निदान के लिए की जाने वाली जांच प्रक्रियाओं में TVS scan भी शामिल है, जिसका पूरा नाम ट्रांसवेजाइनल स्कैन है। क्या है यह TVS scan? TVS scan क्यों किया जाता है और इसकी प्रक्रिया क्या है? इस वीडियो में हम आपको इससे जुड़ी detail information देंगे। ट्रांसवेजाइनल स्कैन यानी कि TVS scan एक internal अल्ट्रासाउंड स्कैन है जिसे vagina के माध्यम से किया जाता है। इस स्कैन के लिए vagina में हाई फ्रीक्वेंसी एंडोवेजाइनल प्रोब इंसर्ट किया जाता है जिसे ट्रांसड्यूसर कहते हैं। ट्रांसवेजाइनल अल्ट्रासाउंड महिला के uterus, ovary, ट्यूब, सर्विक्स और पेल्विक एरिया और इनसे जुड़ी समस्याओं का पता लगाने के लिए किया जाता है। दोस्तों, TVS एक internal test है जहां डॉक्टर vagina में एक अल्ट्रासाउंड instrument डालता है जिसे प्रोब कहते हैं और प्रोब से निकलने वाली साउंड वेव से फीटस की इमेज बनाने में मदद मिलती है। जब इमेज को बड़ा किया जाता है तो डॉक्टर किसी भी एबनॉर्मलिटी या एनोमलीज को डिटरमाइन कर सकता है। आइए अब आगे जानते हैं कि TVS टेस्ट को कब और क्यों किया जाता है। ट्रांसवेजाइनल अल्ट्रासाउंड pregnancy की पहली तिमाही में किया जा सकता है। ऐसा इसलिए क्योंकि pregnancy की शुरुआत में आपका बेबी बहुत छोटा और आपके पेट में बहुत नीचे की तरफ होता है, इसलिए इसे पेट पर से किए जाने वाले स्कैन में स्पष्ट रूप से नहीं देखा जा सकता। ट्रांसवेजाइनल स्कैन करने पर डॉक्टर आपकी vagina के जरिए uterus के भीतर देख सकते हैं। मिसकैरेज या एक्टोपिक pregnancy का हिस्ट्री होने पर, pregnancy वुमेन को अत्यधिक दर्द होने पर, ब्लीडिंग होने पर या अगर इनफर्टिलिटी का इलाज करवाया गया है तो डॉक्टर 6 से 10 सप्ताह के दौरान TVS ultrasound का सुझाव दे सकते हैं। पीरियड समाप्त होने तक या 10 वीक के बाद भी यह स्कैन किया जाता है। TVS scan में लगभग 30 से 60 मिनट का समय लगता है, जिसमें होने वाली मां को टेस्ट के लिए तैयार करना भी शामिल है। यह तब किया जाता है जब डॉक्टर pregnancy के प्रारंभिक चरण के दौरान एम्ब्रायो के विकास को देखना चाहते हैं, अर्थात 10वें सप्ताह के पहले। ट्रांसवेजाइनल स्कैन डॉक्टर को बच्चे को देखने में मदद करता है, क्योंकि सिर्फ पेट के स्कैन के माध्यम से बच्चे को देखना संभव नहीं है, क्योंकि बच्चा अभी बहुत छोटा है और मां के पेट में बिल्कुल नीचे रहता है। डॉक्टर इस टेस्ट से बच्चे के दिल की धड़कन को सुन सकते हैं और किसी भी कॉम्प्लिकेशन का पता लगा सकते हैं। ट्रांसवेजाइनल अल्ट्रासाउंड टेस्ट के अन्य लाभ भी हैं। डॉक्टर एक्टोपिक pregnancy की किसी भी संभावना को समाप्त कर सकते हैं और यह सुनिश्चित कर सकते हैं कि pregnancy बिल्कुल सही दिशा में है। यह स्कैन यह जांचने में भी मदद करता है कि क्या मां के गर्भ में जुड़वा या तीन बच्चा है या नहीं। इसके अलावा यदि मां के पेट के निचले हिस्से में दर्द या हल्का ब्लीडिंग है तो डॉक्टर यह टेस्ट करके इन सब परेशानियों के कारण का पता लगा सकते हैं। दोस्तों, आइए अब TVS scan के प्रोसेस को जानते हैं। दोस्तों, TVS scan के लिए कमर के नीचे के कपड़े को उतारने की आवश्यकता होती है। कमर से नीचे कपड़े उतारने के बाद आपको अपनी पीठ के बल अपने पैरों को फैलाकर लेटने के लिए कहा जाएगा और पैरों को फैलाकर घुटने को मोड़ने के लिए कहा जाएगा। नर्स आपके निचले आधे हिस्से को एक चादर से ढक देगी। डॉक्टर vagina में लगभग 2 से 3 इंच तक प्रोब डालेगी। इस प्रोब में एक लेटेक्स की कवरिंग होती है जिसमें थोड़ा जेल लगाया जाता है ताकि उसे आसानी से vagina में एंटर कराया जा सके। प्रोब अंदर साउंड वेव को ट्रांसमिट करता है और उन वेव्स के इमेज को रिकॉर्ड करता है।
वहीं अल्ट्रासाउंड मशीन शरीर के अंग की एक इमेज बनाती है जिसे मॉनिटर पर देखा जा सकता है। इस दौरान इन्वेस्टिगेटर आवश्यकता के अनुसार प्रोब को चारों ओर घुमाता है और पूरे जगह की इमेज को निकालता है। ट्रांसवेजाइनल स्कैन के कोई नॉन हार्मफुल इफेक्ट नहीं है। एक्सरे के विपरीत इस टेस्ट में कोई रेडिएशन का इस्तेमाल नहीं किया जाता, इसी वजह से इसमें रेडिएशन का खतरा भी नहीं है। दोस्तों, tvs scan की कॉस्ट की बात करें तो tvs scan की लागत हर शहर में अलग हो सकती है। यहाँ तक कि आपके द्वारा चुने गए मेडिकल सेंटर भी लागत को प्रभावित कर सकता है, लेकिन एवरेज एक tvs scan की कीमत सात सौ रुपये से ग्यारह सौ रुपये के बीच होती है। दोस्तों, उम्मीद करता हूँ कि ये इन्फॉर्मेशन आपको अच्छी लगी होगी और ये जानकारी आपको समझ में भी आ गई होगी। दोस्तों, ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और वीडियो के अपडेट पाने के लिए बेल आइकन को जरूर प्रेस कर दें।